श्री रामचरितमानस के किष्किंधा कांड में दोहे दस से आगे। राम बाली निज धाम पठावा, नगर लोग सब व्याकुल धावा, नाना विधि विलाप कर तारा, छूटे केस न दे संभारा। श्री रामचंद्र जी ने बाली को अपने परम धाम भेज दिया। नगर के सब लोग व्याकुल होकर के दौड़े। बाली की स्त्री तारा अनेकों प्रकार से विलाप करने लगी। उसके बाल बिखरे हुए हैं और देह की संभाल नहीं है। तारा बिकल देखी रघुराया, दीनी ज्ञान हरि लीनी माया, छीती जल पावक गगन समीरा, पंच रचित अति अधम शरीरा। तारा को व्याकुल देख करके श्री रघुनाथ जी ने उसे ज्ञान दिया और उसकी माया अर्थात ज्ञान हर ली। उन्होंने कहा, पृथ्वी, जल, अग्नि, आकाश और वायु, इन पांच तत्वों से ये अत्यंत अधम शरीर रचा गया है। प्रगट सो तनु तब आगे सोवा, जीव नित्य के ही लगी तुम्हें रोवा। उपजा ज्ञान चरण तब लागी, लिन हेसी परम भक्ति बर मागी। वह शी तो प्रत्यक्ष तुम्हारे सामने सोया हुआ है और जीव नित्य है, फिर तुम किसके लिए रो रही हो? जब ज्ञान उत्पन्न हो गया तब वह भगवान के चरणों लगी और उसने परम भक्ति का वर मांग लिया। उमा दारू जोशित की नाई, सब ही नचावत रामू गोसाई। तब सुग्रीव ही आयसु दीना, मृत कर्म विधिवत सब कीना। शिव जी कहते हैं, हे उमा, स्वामी श्री राम जी सबको कठपुतली की तरह नचाते हैं। तदंतर श्री राम जी ने सुग्रीव को आज्ञा दी और सुग्रीव ने विधिपूर्वक बाली का सब मृतक कर्म किया। राम कहा अनुजही समुझाई, राज देहूं सुग्रीव नी जाई। रघुपति चरण नाई करी माथा, चले सकल प्रेरित रघुनाथा। तब श्री रामचंद्र जी ने छोटे भाई लक्ष्मण को समझा करके कहा कि तुम जा करके सुग्रीव को राज्य दे दो। श्री रघुनाथ जी की प्रेरणा आज्ञा से सब लोग श्री रघुनाथ जी के चरणों में मस्तक नवाकर चले। लक्ष्मण तुरंत बुलाए पुरजन विप्र समाज, राजू दीन सुग्रीव को अंगद कहें जबुराज। लक्ष्मण जी ने तुरंत ही सब नगरवासियों की ओर और ब्राह्मणों के समाज को बुला लिया और उनके सामने सुग्रीव को राज्य और अंगद को युवराज पद दिया।
उमा राम सम हित जग माही, गुरु पितु मातु बंधु प्रभु नाही। सुर नर मुनि सबके ये रीति, स्वार्थ लागी कर ही सब प्रीति। हे पार्वती, जगत में श्री राम जी के समान हित करने वाला गुरु, पिता, माता, बंधु और स्वामी कोई नहीं है। देवता, मनुष्य और मुनि सबकी ये रीति है कि स्वार्थ के लिए ही सब प्रीति करते हैं। बाली त्रास व्याकुल दिन राती, तन बहु ब्रन चिंतो चर छाती, सोई सुग्रीव की नी कपिराऊ, अति कृपाल रघुबीर स्वभाव। जो सुग्रीव दिन रात बाली के भय से व्याकुल रहता था, जिसके शरीर में बहुत से घाव हो गए थे और जिसकी छाती चिंता के मारे जला करती थी, उसी सुग्रीव को उन्होंने वानरों का राजा बना दिया। श्री रामचंद्र जी का स्वभाव अत्यंत ही कृपालु है। जानता हूं अस प्रभु परिहर ही, काहे न विपत्ति जाल नर पर ही। पुनि सुग्रीव ही लीनी बुलाई, बहु प्रकार नृपति सिखाई। जो लोग जानते हुए भी ऐसे प्रभु को त्याग देते हैं, वे क्यों ना विपत्ति के जाल में फंसे। फिर श्री राम ने सुग्रीव को बुला लिया और बहुत प्रकार से उन्हें राजनीति की शिक्षा दी। कह प्रभु सुनो सुग्रीव हरीसा, पुरना जाऊं दस चारी बरीसा। गत ग्रीष्म वर्षा ऋतु आई, रही हूँ निकट शैल पर छाई। फिर प्रभु ने कहा, हे वानरपति सुग्रीव सुनो, मैं चौदह वर्ष तक गांव बस्ती में नहीं जाऊंगा। ग्रीष्म ऋतु बिता करके वर्षा ऋतु आ गई है, अतः मैं यहाँ पास ही पर्वत पर टिका रहूंगा। अंगद सहित करहूँ तुम राजू, संतत हृदय द्रेहूँ मद काजू। जब सुग्रीव भवन फिरी आई, रामू प्रवृशन गिरी पर छाई। तुम अंगद सहित राज्य करो, मेरे काम का हृदय में सदा ध्यान रखना। तदंतर जब सुग्रीव जी घर लौटाए, तब श्री राम जी प्रवर्शन पर्वत पर जा टिके। प्रथमे ही देवहन गिरी गुहा, राखेऊं रुचिर बनाई। राम कृपा निधि कछु दिन बास करेंगे आई। देवताओं ने पहले से ही उस पर्वत की एक गुहा को सुंदर सजा रखा था। उन्होंने सोच रखा था कि कृपा की खान श्री राम जी कुछ दिन यहाँ आकर के निवास करेंगे। सुंदर वन कुसुमित अति शोभा, गुंचत मधुप निकर मधुलोभा। कंद मूल फल पत्र सुहाए, भय बहुत जब ते प्रभु आए। सुंदर वन फूला हुआ अत्यंत सुशोभित है।
मधु के लोभ से भौरों के समूह गुंजार कर रहे हैं। जब से प्रभु आए तब से वन में सुंदर कंद मूल फल और पत्तों की बहुतायत हो गई। देखी मनोहर सैल अनुपा, रहे तहां अनुज सहित सुर भूपा। मधुकर खग मृग तनु धरी देवा, करही सिद्ध मुनि प्रभु के सेवा। मनोहर और अनुपम पर्वत को देख करके देवताओं के सम्राट श्री राम जी छोटे भाई सहित वहां रह गए। देवता, सिद्ध और मुनि भौरों, पक्षियों और पक्षियों के शरीर धारण करके प्रभु की सेवा करने लगे। मंगल रूप भयो बन तब ते, कीनी निवास रमापति जब ते। फटिक शिला अति शुभ्र सुहाई, सुख आसीन तहाँ दो भाई। जब से रमापति श्री राम जी ने वहां निवास किया तब से वन मंगल स्वरूप हो गया। सुंदर स्फटिक मणि की एक अत्यंत उज्जवल शिला है, उन पर दोनों भाई सुखपूर्वक विराजमान हैं। कहत अनुज सन कथा अनेका, भक्ति वृत्ति निपनीति विवेका। वर्षा काल मेघ नभ छाए, गर्जत लागत परम सुहाए। श्री राम जी छोटे भाई लक्ष्मण जी से भक्ति, वैराग्य, राजनीति और ज्ञान की अनेकों कथाएं कहते हैं। वर्षा काल में आकाश में छाए हुए बादल गरजते हुए बहुत ही सुहावने लगते हैं। लक्ष्मण देखी मोर गन नाचत बारिद पेखी, गृही बिर तीरथ हर्ष जस विष्णु भगत कहूँ देखी। श्री राम जी कहने लगे, हे लक्ष्मण देखो, मोरों के झुंड बादलों को देख करके नाच रहे हैं, जैसे वैराग्य में अनुरक्त ग्रस्त किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होते हैं। घन घमंड नभ गर्जत घोरा, प्रियाहीन डर पत मन मोरा। दामनी दमक रहना घन माही, खल के प्रीति जथा स्थिर नाही। आकाश में बादल घुमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। प्रिया सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों में ठहरती नहीं है, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती। वर्षा ही जलद भूमि नि राय, जथा नवही बुध विद्यावाएं। बूंद आघात सह ही गिरी कैसे, खल के बचन संत सह जैसे। बादल पृथ्वी के समीप रख के नीचे उतर करके बरस रहे हैं, जैसे विद्या पाकर के विद्वान नम्र हो जाते हैं। बूंदों की चोट कैसे सहते हैं पर्वत, जैसे दुष्टों के वचन संत कहते हैं।
क्षुद्र नदी भरी चली तुराई, जल थोरे हूँ धन खल इतराई, भूमि परत भा डाबर पानी, जनु जीव ही माया लपटानी। छोटी नदियां किनारों को तुड़ाती हुई चली, जैसे थोड़े धन से भी दुष्ट इतरा जाते हैं, मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गंदला हो गया, जैसे शुद्ध जीव के माया लिप, लिपट गई हो। समिट समिट जल बरही तलावा, जिमी सदगुण सज्जन पही आवा। सरिता जल जल निधि महु जाई, होई अचल जिमी जीव हरि पाई। जल एकत्र हो होकर तालाबों में भर रहा है, जैसे सदगुण एक एक करके सज्जन के पास चले आते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर के वैसे ही स्थिर हो जाता है, जैसे जीव श्री हरि को पा करके अचल आवागमन से मुक्त हो जाता है। हरित भूमि तृण संकुल समझी, पर ही नहीं पंथ। जिमी पाखंड बाधते गुप्त हो ही सदग्रंथ। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर के हरी हो गई है, जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते, जैसे पाखंड मत के प्रचार से सदग्रंथ लुप्त हो जाते हैं। दादुर धुनी चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़ही जनु बटु समुदाई। न पल्लव भय बिटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। चारों दिशाओं में मेंढकों की ध्वनि ऐसे सुहानी लगती है, मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हों। अनेकों वृक्षों में नए पत्ते आ गए हैं, जिससे वे ऐसे हरे भरे एवं सुशोभित हो गए हैं, जैसे साधक का मन विवेक ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। अर्क जवास पात बिनु भयो, जस सुराज खल उद्यप गयो। खोजत कतहूँ मिले नहीं धूरी, करें क्रोध जिमि धर्म ही दूरी। मदार और जवासा बिना पत्ते के हो गए, उनके पत्ते झड़ गए, जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों का उद्यान जाता रहा, उसकी एक भी नहीं चलती, धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती। जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, अर्थात क्रोध का आवेश होने का पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता। शशि संपन्न सोह माही कैसी, उपकरी के संपत्ति जैसी। निशितम घन खद्योत बिराजा, जनु दम्भिन कर मिला समाजा। अन्न से युक्त लहलहाती हुई खेती से हरी भरी पृथ्वी कैसी शोभित हो रही है, जैसे उपकारी पुरुष की संपत्ति रात के घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे हैं, मानो दंभियों का समाज आ जुटा हो।
महावृष्टि चली फूटी कियारी, जिमी सुतंत्र भय विग्रही नारी, कृषि निराम ही चतुर किसाना, जिमी बुद्ध तजही मोह मद माना। भारी वर्षा से खेतों की क्यारियां फूट चली हैं, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेतों को निरा रहे हैं, उनमें से घास आदि को निकाल करके फेंक रहे हैं। जैसे विद्वान लोग मोह, मद और मान का त्याग कर देते हैं। देखिए तो चक्रवाक खगनाही, कलिही पाई जिमि धर्म पराही, ऊसर बरसई तृण नहीं जामा, जिमि हरिजन ही उपज न कामा। चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं, जैसे कलयुग को पाकर के धर्म भाग जाते हैं। ऊसर में वर्षा होती है पर वहां घास तक नहीं लगती, जैसे हरि भक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता। विविध जंतु सकुल मही भ्राजा, प्रजा बाढ़ जिमि पाई सुराजा, जहाँ ता रहे पथिक थकी नाना, जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। पृथ्वी अनेक तरह के जीवों से भरी हुई उसी तरह शोभायमान है, जैसे सुराज्य पाकर के प्रजा की वृद्धि होती है। जहाँ तहाँ अनेक पथिक थककर ठहरे हुए हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियां शिथिल होकर के विषयों की ओर जाना छोड़ देती हैं। कहूँ प्रबल बह मारुत जह तह मेघ बिलाही, जिमि कपूत के उपजे कुल सद्धर्म नसाही। कभी कभी वायु बड़े जोर से चलने लगती है, जिससे बादल जहां तहां गायब हो जाते हैं। जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के उत्तम धर्म श्रेष्ठ आवरण नष्ट हो जाते हैं। कबहू दिवस मह निबड़ तम, कब हुक प्रगट पतंग, बिन सही उपजे ज्ञान जिमी, पाई कुसंग सुसंग। कभी बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं। जैसे कुसंग पाकर के ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर के उत्पन्न हो जाता है। वर्षा विगत शरद ऋतु आई, लक्ष्मण देखूं परम सुहाई, फूले कास सकल मही छाई, जनु वर्षा कृत प्रगट बुढ़ाई। हे लक्ष्मण देखो, वर्षा बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ गई। फूले हुए कास से सारी पृथ्वी छा गई, मानो वर्षा ऋतु ने कास रूपी सफेद बालों के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। उदित अगस्ती पंथ जल सोसा, जिमी लोभही सोसई संतोषा, सरिता सर निर्मल जल सोहा, संत हृदय जस गत मद मोहा।
अगस्त के तारे ने उदय होकर के मार्ग के जल को सोख लिया, जैसे संतोष लोभ को सोख लेता है। नदियों और तालाबों का निर्मल जल ऐसी शोभा पा रहा है जैसे मद और मोह से रहित संतों का हृदय। रस रस सुख सरित सर पानी, ममता त्याग कर ही जिम ज्ञानी, जानी शरद ऋतु खंजन आए, पाई समय जिमि सुकृत सुहाए। नदी और तालाबों का जल धीरे धीरे सूख रहा है, जैसे ज्ञानी विवेकी पुरुष ममता का त्याग करते हैं। शरद ऋतु जान करके खंजन पक्षी आगे, जैसे समय पा करके सुंदर सुकृत आ जाते हैं, पुण्य प्रकट हो जाते हैं। पंक ना रेणु सोह असी धरनी, नीति निपुण नृप के जसी करनी। जल संकोच विकल भई मीना, अबुद्ध कुटुंबी जिमी धनहीना। ना कीचड़ है ना धूल, इससे धरती निर्मल होकर के ऐसी शोभा दे रही है जैसे नीति निपुण राजा की करनी। जल के कम हो जाने से मछलियां व्याकुल हो रही हैं और मूर्ख विवेक शून्य कुटुंबी ग्रस्त धन के बिना व्याकुल हो जाता है। बिनु धन निर्मल सो आकाशा, हरिजन इव परिहरि सब आशा। कहूँ कहूँ वृष्टि सारदी थोरी, को एक पाव भक्ति जिमी मोरी। बिना बादलों का निर्मल आकाश ऐसा शोभा शोभित हो रहा है जैसे भगवत भक्त सब आशाओं को छोड़ करके सुशोभित होते हैं। कहीं कहीं विरले ही स्थानों में शरद ऋतु की थोड़ी थोड़ी वर्षा हो रही है, जैसे कोई विरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। चले हर्षी तजी नगर नृप, तापस बनिक भिखारी। जिमी हरि भक्ति पाई, श्रम तज ही आश्रमी चारी। शरद ऋतु पाकर के राजा तपस्वी व्यापारी और भिखारी क्रमशः विजय तप व्यापार और भिक्षा के लिए हर्षित होकर के नगर छोड़कर चले, जैसे श्री हरि की भक्ति पा करके चारों आश्रम वाले नाना प्रकार के साधन रूपी श्रमों को त्याग देते हैं। सुखी मीनजे नीर अघादा, जिमी हरि शरण एक वादा। फूले कमल सो सर कैसा, निर्गुण ब्रह्म सगुण भय जैसा। जो मछलियां अथाह जल में हैं वे सुखी हैं, जैसे श्री हरि के शरण में चले जाने पर एक भी बाधा नहीं रहती। कमलों के फूलों से तालाब कैसे शोभा दे रहा है, जैसे निर्गुण ब्रह्म सगुण होने पर शोभित होता है। गुंजत मधुकर मुखर अनुपा, सुंदर खग रव नाना रूपा। चक्रवाक मन दुख निसी पेखी, जीमी दुर्जन पर संपत्ति देखी।
भौरे अनुपम शब्द करते हुए गूंज रहे हैं तथा पक्षियों के नाना प्रकार के सुंदर शब्द हो रहे हैं। रात्रि देख करके चकवे के मन में वैसे ही दुख हो रहा है जैसे दूसरे की संपत्ति देख करके दुष्ट को होता है। चातक रटत तृषा अतियोही, जिमि सुख लही न शंकर द्रोही। सर दातप निसी ससी अपहरी, संत दरस जिमि पातक टरी। पपीहा रट लगाए है, उसको बड़ी प्यास है, जैसे श्री शंकर जी का द्रोही सुख नहीं पाता, सुख के लिए झीकता रहता है। शरद ऋतु के ताप को रात के समय चंद्रमा हर लेता है, जैसे संतों के दर्शन से पाप दूर हो जाते हैं। देखी इंदु चकोर समुदायी, चितवे ही जिमी हरिजन हरि पाई। मसक दंस बीते हिमत्रासा, जिमी द्विज द्रोकिए कुल नासा। चकोरों के समुदाय चंद्रमा को देख करके इस प्रकार टकटकी लगाए हैं, जैसे भगवत भक्त भगवान को पाकर के उनके निर्निमेष नेत्रों से दर्शन करते हैं। मच्छर और डांस जाड़े के डर से इस प्रकार नष्ट हो गए, जैसे ब्राह्मण के साथ वैर करने से कुल का नाश हो जाता है। भूमि जीव संकुल रहे, गए शरद ऋतु पाई। सदगुरु मिले जाही जिमी, संशय भ्रम समुदाय। वर्षा ऋतु के कारण पृथ्वी पर जो जीव भर गए थे, वे शरद ऋतु को पाकर के वैसे ही नष्ट हो गए, जैसे सदगुरु के मिल जाने पर संदेह और भ्रम के समूह नष्ट हो जाते हैं। वर्षागत निर्मल ऋतु आई, सुधी न तात सीता के पाई। एक बार के सहु सुधि जानो, काल हूँ जीती निमेष महु आनो। वर्षा बीत गई, निर्मल शरद ऋतु आ गई, परंतु हे तात सीता की कोई खबर नहीं मिली। एक बार कैसे भी पता पाऊं तो काल को भी जीत करके पल भर में जानकी को ले आऊं। कतहूं रहूं जो जीवित होई, तात जतन करी आने सोई। सुग्रीव सुधि मोरी बिसारी, पावा राज कोसपुर नारी। कहीं भी रहें, यदि जीती होगी तो हे तात यत्न करके मैं उसे अवश्य लाऊंगा। राज्य खजाना नगर और स्त्री पा गया, इसलिए सुग्रीव ने भी मेरी सुधि बुला दी। जेहि सायक मारा मैं बाली, तेहि सर हतो मोड़ कह काली। जासु कृपा छुटही मदमोहा, ता कहूँ उमा की सपने हूँ कोहा। जिस बाण से मैंने बलि को मारा था, उसी बाण से कल उस मोड़ को मारूं। शिव जी कहते हैं, हे उमा, जिनकी कृपा से मद और मोह छूट जाते हैं, उनको कहीं स्वप्न में भी क्रोध हो सकता है। ये तो लीला मात्र है।
जान ही यह चरित्र मुनि ज्ञानी, जिन रघुबीर चरण रति मानी, लक्षण क्रोधवंत प्रभु जाना, धनुष चढ़ाई गहे कर बाना। ज्ञानी मुनि जिन्होंने श्री रघुनाथ जी के चरणों में प्रीति मान ली है, जोड़ ली है, वे ही इस चरित्र लीला रहस्य को जानते हैं। लक्ष्मण जी ने जब प्रभु को क्रोध युग जाना, तब उन्होंने धनुष चढ़ा करके बाण हाथ में ले लिए। तब अनुजही समुझावा, रघुपति करना शिव, भई दिखाई ले आहूं तात सखा सुग्रीव। तब दया की सीमा श्री रघुनाथ जी ने छोटे भाई लक्ष्मण जी को समझाया कि हे तात, सखा सुग्रीव को केवल भय दिखला करके ले आओ, उसे मारने की बात नहीं है। यहाँ पवन सुत हृदय बिचारा, राम काजू सुग्रीव बिसारा, निकट जाई चरणन ही सिरुनावा, चारिहूं विधि ते ही कहीं समुझावा। यहाँ किष्किंधा नगरी में पवन कुमार श्री हनुमान जी ने विचार किया कि सुग्रीव ने श्री राम जी के कार्य को भुला दिया। उन्होंने सुग्रीव के पास जाकर के चरणों में सिर नवाया, साम दान दंड भेद चारों प्रकार की नीति कह करके उन्हें समझाया। सुनी सुग्रीव परम भय माना, विषय मोर हरि लिन हेउ ज्ञाना। अब मारुत सुत दूत समूहा, पठवाहूं जहां तहां बानर जुहा। हनुमान जी के वचन सुनकर के सुग्रीव ने बहुत ही भय माना और कहा, विषयों ने मेरे ज्ञान को हर लिया। अब हे पवन सुत, जहां तहां वानरों के यूथ रहते हैं वहां दूतों के समूहों को भेजो। कहु पाख महु आवन जोई, मोरे करता कर वध होई। तब हनुमंत बुलाए दूता, सब कर करी सन्मान बहुता। और कहला दो कि एक पखवाड़े में पंद्रह दिनों में जो ना आ जाएगा उसका मेरे हाथों वध होगा। तब हनुमान जी ने दूतों को बुलाया और सबका बहुत सम्मान करके भय अरु प्रीति नीति दिखलाई, चले सकल चरणन ही सिर नाई। यही अवसर लक्ष्मणपुर आए, क्रोधी देखी जहाँ तहां कपि धाए। सबको भय प्रीति और नीति दिखलाई। सब बंदर चरणों में सिर नवा कर चले। इसी समय लक्ष्मण जी नगर में आए। उनका क्रोध देख करके बंदर जहां तहां भाग गए। धनुष चढ़ाई कहा तब, जारी करूं पुरछार, व्याकुल नगर देखी तब आयो बाली कुमार। तदनंतर लक्ष्मण जी ने धनुष चढ़ा करके कहा कि नगर को जला करके अभी राख कर दूं।
तब नगर भर को व्याकुल देख करके बाली पुत्र अंगद जी उनके पास आए। चरण नाई सिर विनती कीनी, लक्ष्मण अभय बाह ते ही दीनी। क्रोधवंत लक्ष्मण सुनी काना, कह कपीस अति भाव अकुलाना। अंगद ने उनके चरणों में सिर नवा करके विनती की, क्षमा याचना की। तब लक्ष्मण जी ने उनको अभय बाह दी, अर्थात भुजा उठा करके कहा कि डरो मत। तो सुग्रीव ने अपने कानों से लक्ष्मण जी को क्रोध युक्त सुनकर के भय से अत्यंत व्याकुल होकर के कहा, सुनो हनुमंत संग ले तारा, करी विनती समझाओ कुमारा। तारा सहित जाई हनुमाना, चरण बंदी प्रभु सुजस बखाना। हे हनुमान सुनो, तुम तारा को साथ ले जाकर के विनती करके राजकुमार को समझाओ, समझा बुझा कर शांत कर दो। हनुमान जी ने तारा सहित जाकर के लक्ष्मण जी के चरणों की वंदना की और प्रभु के सुंदर यश का बखान किया। करी विनती मंदिर ले आए, चरण पखारी पलंग बिठाए। तब कपीस चरण ही सिरुनावा, गही भुज लक्ष्मण कंठ लगावा। वे विनती करके उन्हें महल में ले आए तथा चरणों को धो करके उन्हें पलंग पर बिठाया। तब वानर राज सुग्रीव ने उनके चरणों में सिर नवाया और लक्ष्मण जी ने हाथ पकड़ करके उनको गले से लगा लिया। नाथ विषय सम मद कछु नाही, मुनि मन मोह करे छन माही। सुनत विनीत बचन सुख पावा, लक्ष्मण तेहि बहु विधि समुझावा। सुग्रीव ने कहा, है नाथ, विषय के समान और कोई मद नहीं है। ये मुनियों के मन में भी क्षण मात्र में मोह उत्पन्न कर देता है। फिर मैं तो विषय जीव ही ठहरा। सुग्रीव के विनय युक्त वचन सुनकर के लक्ष्मण जी ने सुख पाया और उनको बहुत प्रकार से समझाया। पवन तने सब कथा सुनाई, जे ही विधि गए दूत समुदाय। तब पवन सुत हनुमान जी ने जिस प्रकार सब दिशाओं में दूतों के समूह गए थे, वह सब हाल सुनाया। हर्षी चले सुग्रीव तब अंगद आदि कपि साथ, राम अनुज आगे करी आए जहां रघुनाथ। तब अंगद आदि वानरों को साथ लेकर के और श्री राम जी के छोटे भाई लक्ष्मण जी को आगे करके, अर्थात उनके पीछे पीछे सुग्रीव हर्षित होकर चले और जहां रघुनाथ जी थे वहां पर आए। नाई चरण सिरु कहकर जोड़ी, नाथ मोही कछु नाहिन खोरी। अतिशय प्रबल देव तब माया, छूटई राम करहूं जो दाया।
श्री रघुनाथ जी के चरणों में सिर नवा करके हाथ जोड़ करके सुग्रीव ने कहा, हे नाथ, मुझे कुछ भी दोष नहीं है। हे देव, आपकी माया अत्यंत ही प्रबल है। आप जब दया करते हैं हे राम, तभी ये छूटती है। विषय बस्य सुर नर मुनि स्वामी, मैं पामर पशु कपि अति कामी, नारी नयन सर जाही न लागा, घोर क्रोध तम निसी जो जागा। हे स्वामी, देवता मनुष्य और मुनि सभी विषयों के वश में हैं। फिर मैं तो पामर पशु और पशुओं में भी अत्यंत कामी बंदर हूँ। स्त्री का नयन बान जिसको नहीं लगा, जो भयंकर क्रोध रूपी अंधेरी रात में भी जागता रहता है। क्रोध अंध नहीं होता। लोभ पास जेहि घर न बंधाया, सोनर तुम समान रघुराया। ये गुण साधन ते नहीं हुई, तुम्हारी कृपा पाऊं कोई कोई। और लोभ की फांसी से जिसने अपना गला नहीं बंधवाया, हे रघुनाथ जी, वह मनुष्य आप ही के समान है। ये गुण साधन से नहीं प्राप्त होते, आपकी कृपा से ही कोई कोई इन्हें पाते हैं। तब रघुपति बोले मुस्काई, तुम प्रिय मोही भरत जिमी भाई, अब सोई जतनु करूं मन लाई, जही विधि सीता के सुधि पाए। तब श्री रघुनाथ जी मुस्कुरा करके बोले, हे भाई, तुम मुझे भरत के समान प्यारे हो। अब मन लगा करके वही उपाय करो जिस उपाय से सीता जी की खबर मिले।